नमस्कार आप देख रहे हैं R9 TV मैं हूँ आपके साथ श्वेता भटाचारया प्रधानमंत्री नरींद्र मोदी जो है रूस के दो दिवसिये दौरे पर है जिहां भारत रूस के बीच कई एहम समझोते पर हस्ताक्षर भी हुए है दोनों नेताओं के बीच विपक्षिये बाचीत हुई है पियम मोदी के साथ प्रेस कॉंफरेंस में पुतिन ने कहा है कि भारत में मिसाइल सिस्टम बनाने पर विचार किया जा रहा है रूस से संबंधों पर प्रधान मंत्री मोदी ने कहा है कि रूस से समुद्री मार्ग पर समझोता संभव है आंत्रिक मुद्धों पर बाहरी दखल मंजूर नहीं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात जो है वो कही है कश्मीर में धारा 370 हटने के बाद लगतार इस तरह की बाते कही जा रहे हैं कि ये हमारा आंत्रिक मामला है और इस पर किसी की भी दखल अंदाजी हमें मंजूर नहीं तो एक बार फिर से इस बात को दोराया है प्रधान मंत्री ने आंत्रिक मुद्दो पर बाहरी दखल मंजूर नहीं रूस से सहीयोग में भारत जन भागिदार है मैं और पुतिन रिष्टों को नई उचाई पर ले गए हैं भारत की नस्दीकी को रूस ने महत्व दिया है तो यह कहना है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का दो दिवसिये दौरे पर रूस पहुट चुके है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और कई दुपक्षिये मुद्दो पर बातचीत हुई है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और बलादमिर पुतिन के बीच और अपडेट् उसके लिए आप देखते रहिए R9 TV.